हेलो डिया स्टुडेंट एक बड़ी सुचना निकल करके सामने आ रहे हैं सिज्जी व्यापम, 36 गड़ व्यावसाई, परिक्षा मंदल रायपूर की ओर से सिज्जी ट्रेट 2020 का मॉडल उत्तर जारी कर दिया गया है, इसमें हम लोग जानेंगे आपे सिज्जी चेट के लिए कितने अंक मिलने पर पास होंगे, टेट कैसे क्वालिफाई होगा, इसके बारे में पूरी जानकारी हम लोग देखेंगे, इस वीडियो में अपरे विए पेपर तो दो एक्जाम हुए थे, इन दोनों पेपर में आपको कितने-कितने अंक लाने है, त और पूरे सेट के बारे हम देखेंगे सेट A, B, C, D पूरी complete वीडियो यहाँ बनेगा चलिए हम लोगी स्टार्ट करते हैं आगे अपना देखते हैं कि क्या है इसका model answer ठीके चलिए बढ़ते हैं तो यहाँ पर आप देख पाएंगे मैं यहाँ पर एक set A का model answer सामने open कर लिया हूँ ठीके इस answer set में आप देखेंगे कि एक से डेड़ सो कोश्चन दिये हुए हैं एक से डेड़ सो तक के कोश्चन दिये हुए हैं यहीं यहाँ किसका है paper first का है paper first का है या paper first का मतलब होता है कक्षा एक से कक्षा पांच तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए जो टेट का paper आपने दिये हैं जो morning time paper हुआ था उसे बोलते है paper A ठीके या paper first यदि आप इसका answer set load करना चाहते हैं तो आप सिज्जी व्यापम के side पे चले जाए है यदि आप वहाँ से लोड नहीं करेंगे तो मेरे चैनल के description box में चलेजी वहाँ पर टेली ग्राम चैनल दिया हुआ है मेरे चैनल का ठीके वहाँ यह चैनल में अपलोड कर दिया गया है answer set upload कर दिया गया है वहाँ से जाकर करके आप डाउनलोड कर सकते हैं स्टी एस्सी और ओबीशी के लिए 50% मतलब 75 marks 75 कोशन यदि आपने सही कर दिया है तो आप सीटी टेट का फर्स्ट पेपर क्वालिफाइग कर जाएंगे साथ सीजी टेट का सकेंड पेपर भी क्वालिफाइग कर जाएंगे यदि आपने एक नंबर भी कम हो गया है आपका यदि 74 नंबर भी आपको मिलता है तो वहां पे आप डिस्क वालिफाइग हो जाएंगे यहीं हम यदि जनरल की बात करें जनरल के जनरल कैटी के लिए 60% हो जाता है आपका 90 marks आपको ले करके आना होगा तो 90 marks आप ले करके आएंगे तब जा करके आपको क्वालिफाइग हो ठीक है तो पेपर सकेंड में दो कैटेगरी हो जाता है आपका एक हो जाता है science एंद math की कैटेगरी और सकेंड हो जाता है आपका sst मतलब होता है सोचल साइंस तो यहां पर 150 कोंचन उस पर भी होते हैं 150 कोशन पे ओहां पे भी आपको 75 कॉस्जन सही करने हों गे तीन प्य dense क की जबने फिविए कोना में तो आप क्वालीफाई कर जाएंगे करने मार्क्स आफाई के लिए यह जेडर्राइट देश्ट्राइब करिए खेना दैनलॉड के लिंक करेंगे उन उसे सब्सक्राइब कर लिजिएृटर ना होगा कि लिक्ताद दावा बत तो यहां पर देखेंगे नीचे कुछ यहां पर दिया हुआ है दावा करने का पहली बात तो जैसे व्यापप ने किसी का मान लेता हम लोग यहां पर 84 नंबर का देखते हैं कि एंसर उसने सकते हैं यहां से आप दावा अपत्ति कर सकते हैं एस स्थिति में आपके पास पूरूफ हो तो यहां पी जब आपको मिलेगा और यहां दो नंबर की कम हो रही है आपको क्वालिफाई होने में आप क्वालिफाई कर जाएंगे यह राग कंप्लेट सी वीडियो में मैं उम्मीद करता हूं आपको पूरी तरीके से समझ में आ गया हो यदि किसी तरह का कोई डाउट है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए अपको वहाँ पर सॉल्यूसन दिया जाएगा साथ ही एक बात तो और रहे गे हां साथ ही आपका कितना मार्क्स आता है आप क्वालिफाई कर रहे हैं तौर कर रहे हैं कितने नंबर आ रहे है इसे आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए यह आपको किसी तरह के कोई होता है तो उसका solution आपको दिया जाएगा कि हाँ आपका नंबर बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा कितने कोशन गलत हैं इसको चेक किया जाएगा आज चेक करने के बाद हम बताएंगे कि कितने नंबर सही हो रहे हैं यादी गलत है कुछ परशना विलो उपीत नहीं किया है झाल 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 झाल